Hello Dosto, बहुत बहुत स्वागत है आपका AP व्लॉगर में। दोस्तों, मारुति सुजुकी की celerio ने जब 2014 में लॉन्च हुई थी तो बहुत ज़बरदस्त तरीके से इसकी बिक्री हुई थी। इसके पीछे रीज़न यही था कि बहुत ज़बरदस्त माइलेज थी और एक लीटर का इंजन इसका था। तो दोस्तों 2014 से लेके अब तक वैसे celerio ने में ज़्यादा कुछ अपडेट देखने को नहीं मिले हैं, बट अब 2021 में जो celerio आ रही है इसमें काफ़ी ज़्यादा आपको चेंजेस देखने को मिलेंगे, चाहे वो इंजन की बात हो और चाहे ऑल ओवर बॉडी की यानी कि साइड प्रोफाइल और फ्रंट की बात हो। तो दोस्तों अब मैं बता देता हूँ आपको इस वीडियो में कि इसमें क्या क्या चेंजेस आपको देखने को मिलने वाले हैं और कब ये लॉन्च होने वाली है। तो दोस्तों सबसे पहले इंजन की मैं बात करूं तो दोस्तों इसमें जो इंजन मिलेगा वन लीटर और 1.2 लीटर, दो इंजन ऑप्शन के साथ आएगी ये गाड़ी। और वन लीटर का जो इसका इंजन होगा 67 पीएस का पावर जनरेट करेगा और साथ ही साथ 90 न्यूटन मीटर का टॉर्क भी जनरेट करेगा। दोस्तों अगर इसका 1.2 लीटर इंजन की बात की जाए तो ये सेम पावर आउटपुट निकालेगा वो 83 पीएस की पावर के साथ 113 न्यूटन मीटर का टॉर्क, जो कि पहली स्विफ्ट पुरानी यानी कि जो अब स्विफ्ट लॉन्च हुई इससे पुरानी जो स्विफ्ट आती थी उसमें जो इंजन आता था यानी कि वैगनार में भी दूसरा ऑप्शन इंजन ऑप्शन जो आता है वो जो इंजन लगा हुआ वही इंजन इसमें भी मिलने की पूरी पूरी संभावना है। और दोस्तों अगर गियर बॉक्स की बात करें तो इसमें मैनुअल और एमटी दोनों ही देखने को आपको मिल जाएंगे। टायर की अगर हम बात कर लेते हैं इसमें तो 14 इंच के एलॉय व्हील और रिम दोनों ही व्हील्स आपको देखने को मिल जाएंगे। और दोस्तों अगर हम इसकी एक्सपेक्टेड डेट की बात करें तो ये अप्रैल 2021 में एक्सपेक्टेड है लॉन्च होने के लिए इंडिया में। दोस्तों जो एक्सपेक्टेड इसका प्राइस है वो चार लाख नब्बे हज़ार रुपये से एक्सपेक्टेड है और देखते हैं बाकी जब लॉन्च होगी तभी पता चलेगा कि कितने रेंज प्राइस रेंज में ये उतारी जाती है। साथ ही साथ मैं बताना चाहूँगा दोस्तों इसमें जो फीचर्स होंगे वो होंगे A B S, E B D, rear parking sensor, seat belt reminder, ये ये सारे बेसिक फीचर इसमें पहले ही से मौजूद होंगे हर मॉडल में। तो दोस्तों इसका जो मुकाबला होगा टाटा टियागो, सेंट्रो और डैटसन गो के साथ होने वाला है। दोस्तों वीडियो कैसा लगा आपको प्लीज़ लाइक और कमेंट करके बताइएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तब तक दोस्तों अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें और गुड बाय।